हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब? वेल, तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ 3D Animation के बारे में कि आप लोग 3D Animation videos कैसे क्रिएट कर सकते हो। और इस टॉपिक के ऊपर भी काफ़ी सारी वीडियोस मैंने बनाई हुई हैं जिनको आप लोग आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हो। और आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि आप लोग Prisma 3D की मदद से 3D Animation videos कैसे क्रिएट कर सकते हो, जो कि डेफिनेटली टोटली उसी तरीके से होने वाला है जिस तरीके के वीडियोस आप लोग यूट्यूब पर देखते हो। कहानी की टाइप की आप लोग को 3D में वीडियोस देखने को मिल जाती हैं। सेम टू सेम आप लोग मोबाइल की मदद से उसी तरीके की वीडियोस क्रिएट कर पाओगे और उस टाइप के 3D Animations आप लोग को मैं इस वीडियो में करके दिखाने वाला हूँ। और भी काफ़ी सारे टाइप्स की आप लोग को Animation में Prisma 3D की मदद से करके दिखाता रहूँगा आने वाली वीडियोज़ में। लेकिन इस वीडियो में मैं आप लोग को स्पेशल उसी टाइप के वीडियोस को क्रिएट करके दिखाने वाला हूँ जैसा कि आप लोग खुद से चाहते हो। और इसके ऊपर मैंने कम्युनिटी पोल भी डाला था और उसको भी आप लोग चेकआउट कर सकते हो कम्युनिटी टैब में। और उसी के बेसिस पे मैं आज का ये वीडियो बना रहा हूँ। और 3D Animation के ऊपर ये मेरा पहला ऐसा वीडियो है जो कि सक्सेसफुली होने वाला है अच्छे तरीके से, जिसको आप लोग पसंद करोगे और इसकी मदद से आप लोग अच्छे Animation वगैरह बना पाओगे। तो यार वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चलिए बिना ज़्यादा टाइम को वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को सिंपली गूगल प्ले स्टोर पे जाना है और Prisma 3D को ओपन करना है। यहाँ पे सिंपली इंस्टॉल करना है, मेरा मतलब है।
तो आप लोगों को गूगल प्ले स्टोर पे आ जाना है और वहाँ पे सर्च करना है Prisma 3D और आप लोगों को जो सबसे पहला एप्लीकेशन देखने को मिलता है सिंपली आप लोगों को उसको डाउनलोड कर लेना है। और डाउनलोड करने के बाद सिंपली आप लोगों को ओपन करना है और ओपन करने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे आप लोगों को इंपोर्ट का और यहाँ पे न्यू का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे न्यू पे आप लोगों को क्लिक कर देना है तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिलेगा। सिंपली यहाँ पे बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोगों को कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जिनमें से आप लोगों को यहाँ पे प्लेन को चूज़ करना है। और यहाँ पे कई सारे टूल्स आप लोग को जैसे मूविंग, रोटेटिंग और यहाँ पे साइज़ के टूल्स आप लोग को देखने को मिलते हैं। सिंपली आप लोग को इसके साइज़ वगैरह को यहाँ पे आप लोग को बढ़ा देना है, जिसका यहाँ पे प्लेन का साइज़ हमें बढ़ाते जाना है। और यहाँ पे हम मेन अपना बैकग्राउंड बनाने वाले हैं। ओके, तो यहाँ पे हमें कुछ इस टाइप का जाइगेंटिक यहाँ पे प्लेन क्रिएट कर लेना है और इसके बाद में हमें इसके ऊपर यहाँ पे Texture पे क्लिक करके Texture वगैरह को ऐड कर लेना है। अब कैसे आप लोगों को Texture ऐड करना है या फिर कैसे आप लोग कहाँ से लाओगे ये Texture, उसके बारे में मैं आगे वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो यहाँ पे आप लोगों को सिंपली बॉक्स पे फिर से जाना है और यहाँ पे एक क्यूब को सिंपली इंपोर्ट करना है, यानी क्रिएट करना है। और इसके साइज़ वगैरह को आप लोग को यहाँ पे बढ़ाना है, क्योंकि हम इसका एक यहाँ पे, यहाँ पे एक हाउस वगैरह बिल्ड करने वाले हैं, तो हमें इसके साइज़ वगैरह को बढ़ाना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक हाउस के टाइप का यहाँ पे साइज़ क्रिएट कर लिया है। इसके बाद में आप लोग को इसको सही पोजीशन में लाना है और इसके बाद में इसको कॉपी करना है। ओके, कॉपी करने के बाद जैसा कि देख सकते हो ये क्यूब कॉपी हो चुका है। इसके बाद में हमें इसके साइज़ को थोड़ा और इधर उधर से बढ़ा देना है। ओके, यहाँ पे लेफ्ट राइट यहाँ पे हर एक तरीके से एंगल से आप लोगों को बढ़ा देना है और इसके बाद में कुछ इस टाइप से आप लोगों को यहाँ पे बना लेना है और इसको हम एक रूफटॉप बनाने वाले हैं। यहाँ पे देख सकते हो हमारा यहाँ पे घर जैसा कुछ बन गया है। इसके बाद में हमें क्या करना है, इसको सिंपली कॉपी करके नीचे यहाँ पे ग्राउंड लेवल सा बना देना है और इसके बाद में इसी को कॉपी करके हमें यहाँ पे एक यहाँ पे डोर जैसा कुछ सीन यहाँ पे बना देना है। यहाँ पे डोर जैसा हमने ऑब्जेक्ट बना लिया। इसी को यूज़ करके हमें यहाँ पे काफ़ी सारे यहाँ पे विंडोज़ बना लेने हैं। मैंने यहाँ पे दो से यहाँ पे चार विंडोज़ में यहाँ पे बना रहा हूँ। जैसा कि आप लोग देख सकते हो मैंने रोटेट किया है और कॉपी करते हुए मैं यहाँ पे बनाता जा रहा हूँ। इसके बाद में हमें यहाँ पे जो बिग क्यूब है हमारा उसको सिंपली कॉपी करना है और यहाँ पे रूफटॉप को भी कॉपी करना है और साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग को डोर्स और विंडोज़ को भी कॉपी करते जाना है। और यहाँ पे देख सकते हो हमारा यहाँ पे एक हाउस बन चुका है। अब यहाँ पे इसी तरीके से हमें और भी हाउस वगैरह बिल्डअप कर लेने हैं यहाँ पे और इस ग्राउंड पे आप लोग को बहुत सारे यहाँ पे ऐसे स्ट्रक्चर्स वगैरह को बना लेना है। ओके, यहाँ पे मैं एक रेस्टोरेंट बना रहा हूँ क्योंकि हमें एक रेस्टोरेंट का सीन बनाना है। ओके, आप लोग अपने तरीके से किसी भी तरीके के बैकग्राउंड को यहाँ पे सिंपली क्रिएट कर सकते हो इस Prisma3D के अंदर। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने टेबल्स वगैरह भी यहाँ पे लगा दिए हैं और इसके अंदर यहाँ पे मैं कुछ इस तरीके से होल्डर भी ऐड कर रहा हूँ जो कि टेबल में होता है। इसी तरीके से आप लोगों को सिंपली यहाँ पे टेक्स्ट का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है, जहाँ पे आप लोग सिंपली टेक्स्ट को भी सिंपली थ्री टेक्स्ट को यहाँ पे बना सकते हो और उस थ्री टेक्स्ट को आप लोग कहीं पे भी लगा सकते हो। तो यहाँ पे मैं उस टेक्स्ट का नाम रख रहा हूँ रेस्टोरेंट और इसके फॉन्ट वगैरह को आप लोगों को चूज़ कर लेना है, साथ ही साथ साइज़ वगैरह, Texture वगैरह, फिर कलर वगैरह को भी आप लोग चूज़ कर सकते हो। इसके बाद में देख सकते हो हमारा यहाँ पे जो सिटी है यानी जो लोकेशन है या फिर हमारा जो यहाँ पे एनवायरनमेंट है वो क्रिएट हो चुका है। इसी के साथ साथ यहाँ पे मैं एक रोड बना रहा हूँ, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। तो रोड वगैरह को भी मैंने यहाँ पे बिल्डअप कर लिया और यहाँ पे मैंने पोजीशन मिला दिया। इसके बाद में आप लोगों को सिंपली गूगल पे जाना है, यहाँ पे आप लोगों को वॉल, रोड और भी कई सारे टेक्सचर्स वगैरह को सिंपली सर्च करना है और यहाँ पे इमेजेस में जाना है और आप लोगों को जितने भी टेक्सचर्स या फिर जो भी आप लोगों के सामने बेस्ट इमेज आता है उसको सिंपली आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे वाइट वॉल के लिए जो भी इमेज मुझे लगा वो सही, वो मैंने ले लिया है। और यहाँ पे इसी तरीके से आप लोगों को काफ़ी सारे जो भी आप लोगों को टेक्सचर्स वगैरह मिलते हैं उन सभी को आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है, जैसे कि वुड टेक्सचर्स, रोड टेक्सचर्स, यहाँ पे विंडोज़ और डोर के भी टेक्सचर्स वगैरह आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद में सिंपली आप लोगों को Prisma3D में आना है और यहाँ पे अपने यहाँ पे जो आपने स्ट्रक्चर्स वगैरह बिल्डअप किए हैं, जो भी हाउसेज वगैरह बनाए, उन सब में यहाँ पे Texture वगैरह ऐड करना है। जैसा कि आप लोग देख सकते हो मैं यहाँ पे ऐड वगैरह कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे मैं अपने गैलरी को शो नहीं कर रहा हूँ, इसलिए आप लोगों को इतना अच्छे से समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन आप लोग भी Texture के यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करके कर पाओगे ईजिली। जैसा कि आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पे टोटल सब कुछ अच्छे तरीके से यहाँ पे अपने हाउस में कर दिया। यहाँ पे देख सकते हो मैं डोर्स वगैरह के भी Texture ऐड कर पा रहा हूँ। इसी तरीके से आप लोग यहाँ पे काफ़ी सारे टेक्सचर्स वगैरह को डाउनलोड करके इसमें आप लोग फिलअप कर सकते हो और देख सकते हो हमारा यहाँ पे जो बैकग्राउंड है काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसी तरीके से यहाँ पे जो हमारे गुड्स वगैरह हैं या फिर जो भी यहाँ पे जो हमें कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह मुझे डालने हैं वो भी मैंने ऐड कर दिए। साथ ही साथ अब यहाँ पे बारी है Lighting की, तो आप लोगों को सिंपली लाइट को क्रिएट करना है और देख सकते हो यहाँ पे सब अंधेरा अंधेरा सा हो गया है। इसके बाद में हमें यहाँ पे जो हमारा लाइट है उसको सिंपली रोटेट करना है। इसके बाद में आप लोग देख सकते हो यहाँ पे अच्छा सा लाइट आने लग गया है। इसको लाइट को क्रिएट करने के बाद अब सिंपली हमें यहाँ पे Camera वगैरह को क्रिएट करना होगा। ओके, तो लाइट हमारा क्रिएट हो चुका है। इसके बाद में Camera को आप लोगों को क्रिएट करना है। अब यहाँ पे Camera पे क्रिएट करने के बाद सिंपली यहाँ पे Camera के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे जंप इन पे क्लिक करना है। इसके बाद में आप लोगों को बैकग्राउंड में जाना है और यहाँ पे background colour simply jump in पे और आप लोगों को यहाँ पे बैकग्राउंड में जाना है और बैकग्राउंड कलर को सिंपली आप लोगों को चूज़ करना होगा। तो यहाँ पे हम स्काई का कलर चूज़ करते हैं। ओके, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो कलर हमारा चूज़ हो चुका है। बैकग्राउंड पूरी तरीके से हमारे यहाँ पे क्रिएट हो चुका है, जो कि स्काई है, हमारा स्काई कलर हमारा चूज़ हो चुका है।
इसके बाद में आप लोगों को सिंपली यहाँ पे टॉप पे Animation पे जाना है और Animation यहाँ पे टैब आप लोगों के सामने ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप लोगों को सिंपली यहाँ पे जीरो ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे लॉक कर देना होगा, यहाँ पे की फ्रेम को ऐड करना है। इसके बाद में सेवेंटी में मैं यहाँ पे जा रहा हूँ और इसके बाद में हमें मूव करना है कैमरे को, सिंपली वहाँ पे भी की फ्रेम को ऐड कर देना है। अब यहाँ पे देख सकते हो हमारा एक Animation छोटा सा यहाँ पे रेडी हो चुका है और आप स्क्रीन पे देख ही सकते हो। इसी के साथ साथ हमें और भी की फ्रेम्स वगैरह ऐड करना है और और भी Animation वगैरह हमें बनानी है। तो इसी के साथ साथ मैं और भी यहाँ पे Camera मूव्स वगैरह यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ और फाइनली मैंने एक थोड़ा सा और भी ज़्यादा Animation यहाँ पे मैंने क्रिएट कर लिया है, जो कि मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाने की कोशिश करता हूँ। देख सकते हो हमारा जो Animation है वो और भी ज़्यादा यहाँ पे अच्छे तरीके से बन चुका है और इस Animation को आप लोग सिंपली एक्सपोर्ट भी कर पाओगे। सिंपली आप लोग को थ्री डॉट में जाना है, यहाँ पे रेंडर में जाना है सिंपली आप लोगों को, और यहाँ पे रेंडर पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो विड्थ है उस पर आप लोगों को सिंपली क्लिक करना है और यहाँ पे यहाँ पे ट्वेल्व एटी को सिंपली नाइनटीन ट्वेंटी कर देना है और यहाँ पे आप लोग को फ्रॉम टू जितना भी आप लोगों का यहाँ पे ड्यूरेशन है उसको चूज़ करना है। यहाँ पे बिट रेट वगैरह और भी सब कुछ आप लोग यहाँ पे चूज़ करके सिंपली आप लोग को रेंडर पे क्लिक करना है, यानी स्टार्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोगों का वीडियो रेंडर हो जाएगा। देख सकते हो मेरा वीडियो यहाँ पे रेंडर हो चुका है। इसी तरीके से आप लोगों का वीडियो भी रेंडर हो जाएगा। इसके बाद में आप लोगों को यहाँ पे सिंपली बैक चले जाना है और अगर आप लोगों को कोई सा भी 3D ऑब्जेक्ट खुद से जो आप लोगों के पास है उसको इंपोर्ट करना है तो सिंपली आप लोगों को इंपोर्ट पे क्लिक करके अपने 3D ऑब्जेक्ट को सिंपली ऐड कर लेना है। यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को ऐड करना होगा और Texture वगैरह ऐड करने होंगे। सिंपली इसको ड्रैग करके आप लोगों को यहाँ पे क्यूब पे ले जाना है और यहाँ पे देख सकते हो ऑब्जेक्ट ऐड हो चुका है। इसके बाद में आप लोगों को फिर से उसी जगह पे वापस जाना है और यहाँ पे अगर आप लोग क्यूब पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप लोगों को ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद में आप लोग अपने 3D ऑब्जेक्ट को सिंपली यहाँ पे मॉडिफाई वगैरह करके आप लोग अपने बैकग्राउंड में या फिर एनवायरनमेंट पे सिंपली उसको यूज़ कर सकते हो, जैसा कि यहाँ पे मैं कर रहा हूँ, और इसको आप लोग कॉपी वगैरह करके यूज़ कर सकते हो सिंपली। ओके, तो इसी तरीके से आप लोग ऐसे एनिमेशंस वगैरह बना सकते हो। इसके बाद में आप लोगों को अपने यहाँ पे स्क्रीनशॉट्स वगैरह ले लेना है क्योंकि यहाँ पे मेरा अच्छे से इंपोर्ट नहीं होता। उसके बाद में आप लोग को यहाँ पे सिंपली पोजमैक्स में जाना है और यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग वगैरह यहाँ पे रिकॉर्ड करना है। ओके, क्योंकि मेरा कैरेक्टर वगैरह Prisma 3D में उतने अच्छे से वर्क नहीं कर रहा था, इसीलिए मैंने कुछ इस टाइप से Animation बनाने का प्रेफर किया। लेकिन अगले वीडियो में और भी अच्छे तरीके से मैं इसके ऊपर वीडियो लाने वाला हूँ कि आप लोग कैरेक्टर को Prisma 3D में ही कैसे इंपोर्ट कर सकते हो। तो आप लोग को सिंपली रिकॉर्ड करना है, उसके बाद में काइनमास्टर में आना है और यहाँ पे अपने किसी भी बैकग्राउंड को सिंपली यहाँ पे इंपोर्ट कर लेना है। उसके बाद में आप लोग को अपने कैरेक्टर Animation को लाना है और सिंपली वही प्रोसेस आप लोग को क्रोमा की को अप्लाई करना है, क्रॉप कर लेना है और इसी के बाद आप लोग को यहाँ पे अपना Animation रेडी कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पे देख सकते हो इसको हमें ऑब्जेक्ट के पीछे ले जाना है, तो आप लोगों को सिंपली सिंपली Background Eraser में जाना होगा और इसी स्क्रीनशॉट को ओपन करना है और यहाँ पे जो हमारा टेबल है उसको सिंपली यहाँ पे कटआउट कर लेना है, यानी इरेज कर लेना है उसके पीछे के बैकग्राउंड को। ओके, तो यहाँ पे मैं अच्छे से यहाँ पे देख सकते हो मैंने अच्छे से यहाँ पे इरेज वगैरह कर लिया है और इसके बाद में मैं इसको सेव कर रहा हूँ। ओके, सेव करने के बाद आप लोग को वापस काइनमास्टर में आना है और उसी इमेज को इंपोर्ट करके यहाँ पे फिलअप कर देना है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो वीडियो हमारा रेडी हो चुका है बन के। इसी तरीके से आप लोग को बाकी के जो भी क्लिप्स हैं उन सभी क्लिप्स वगैरह को यहाँ पे सिंपली बना लेना है। ओके, जैसे कि यहाँ पे मैं एक रनिंग सीन को यहाँ पे मैं क्रिएट कर रहा हूँ और जैसा कि देख सकते हो सेम वही प्रोसेस रहने वाला है। आप लोग को सिंपली यहाँ पे क्रोमा की को अप्लाई करना है और अच्छे से इरेज वगैरह कर लेना है। इसके बाद में क्रॉप वगैरह कर लेना है। इसके बाद में हमें क्या करना है, यहाँ पे की पे जाना है और अपने की वगैरह को सिंपली ऐड करना है और ऐड करने के बाद आप लोगों को एक बहुत ही अच्छा Animation यहाँ पे देखने को मिल जाएगा।
तो आप लोगों को सिंपली सारे सीन्स वगैरह को कुछ इस तरीके से बनाना है और उन सबको एक वीडियो एडिटर में इंपोर्ट करना है और वीडियो एडिटर के अंदर आप लोगों को अच्छे से सब कुछ एडिट वगैरह कर लेना है।
उसके बाद आप लोगों को सिंपली यहाँ पे अच्छे से आपने जितने भी क्लिप वगैरह बनाए हैं उन सबको ऐड करना है। साथ ही साथ अगर आप लोगों को वॉइस ओवर वगैरह करना है तो आप लोग वॉइस ओवर वगैरह भी कर सकते हो, म्यूजिक वगैरह ऐड कर सकते हो। इसके बाद आप लोग फाइनल क्लिप देख सकते हो।
बिजनेस रेस्टोरेंट। एक बार की बात है, एक गांव में एक रेस्टोरेंट खुला था और उस रेस्टोरेंट में बहुत सारे दूर दूर के लोग खाना खाने आते थे। एक बार एक लोभी नाम का इंसान खाना खाने जाने लगा। वो रास्ते से जा ही रहा था कि वहाँ पे कस्टमर बहुत ज़्यादा भरे हुए थे और मालिक भी अच्छे से खाना परोस रहा था। अब वहाँ पे वो देखता है कि बहुत सारे लोग खाना खा रहे हैं और लोग देखकर उससे हैरान हो रहे थे कि इतना मोटा आदमी खाना खाने कैसे पहुँच गया। सब अपने खाने में ही बिजी थे। इसके बाद मकान मालिक उसे भी खाना खाने बिठा देता है।
तो आई होप आप लोगों को आज का वीडियो ज़रूर से पसंद आया होगा और अगर आप लोग 3D Animation में इंटरेस्टेड है तो डेफिनेटली आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर से पसंद आया होगा। और अगर आप लोगों को और भी वीडियोस चाहिए तो आप लोग आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हो। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में और हमेशा की तरह bye bye and thanks for watching.